आज की वीडियो में दोस्तों आपको बताऊंगा कि अगर आपको भी लिंक टू विंडो सर्विस एप में प्रॉब्लम आ रही है कि लिखा रहा है कि इप स्टॉपिंग जब भी आप अपने अप को ओपन कर रहे हो तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्फ करें आज की वीडियो म है इसको ओपन कर लेना है सैटिंग ओपन करने के बाद हमें यहां पर जाने है कनेक्शन अन शेयरिग वाली ओप्शन पे क्लिक करना है इसमगि यहां नि HAVE हमीं के फिर लू डावना करने के करने पे अप्छिन देखेगा इपस का इस पे क्लिक कराओगे आपको Manage Apps का ओप्षिन देखेगा इस पे क्लिक कर मैंने या मेंने के बाद करना है सांड राइट-सचर WA पे त्री दॉट्ट्सच उसको simply हमें क्या करना है, उसको open कर लेना है, example के लिए मैं कोई ओर अप open कर लेता हूँ, तो आपको जिस app में problem आ रही है, आपको अप को open कर लेना है, उस app को open करने के बाद, सबसे फ़ैद उसकी storage पे आना है, storage पे आने के बाद, storage का clear catch कर देना है, storage का clear catch करने के बाद, हमें क करना है उसकी app permission पर जाना है तो app permission पर आने के बाद सारी permission one by one enable कर देनी है और ध्यान रखना है कि कोई भी permission deny नहीं करनी है सारी permission enable करने के बाद हमें जाना है other permission पर आने के बाद क्यां भी सारी permission same to same one by one enable कर देनी है यह सब करने के बाद हमें निचे scroll down करना है निचे स्क्रोल डाउन करने पर एक option देखेगा रिस्टिक डाटा यूसिज का तो आप जैसे इस पर क्लिक करोगे यहां पर आपको दिख जाएगा वाइफाई और मुबाइल डाटा तो इन दोनों को इनेबल कर दिजेगा इन दोनों को इनेबल करने के बाद आपको निचे स् किजेगा आपकी जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगी तो थैंक यू गाइज